गति प्रबल पैरों में भरी, फिर क्यों रहूँ दर दर खड़ा, जब आज मेरे सामने है रास्ता इतना पड़ा। जब तक न मंजिल पा सकूँ तब तक मुझे न विराम है, चलना हमारा काम है। आपकी मंजिल प्रीलिम्स नहीं है, आपकी मंजिल मेंस नहीं है, आपकी मंजिल है फाइनल सिलेक्शन। तो उनको सबसे बड़ा फायदा होगा कि उनकी तैयारी हो चुकी होगी, तो अगले साल वो मेंस की जब टेस्ट सीरीज देंगे तो उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी, उनका बेस कंप्लीट होगा, उनका मेंस बहुत आसानी से क्लियर हो जाएगा। अगर आप प्रीलिम्स सिर्फ क्वालिफाई करके बैठे हुए हैं और सोच रहे हैं कि हमारा मेंस बिना प्रयास के, बिना प्रैक्टिस के हो जाएगा, तो आप गलतफहमी में हैं। आपको चलना पड़ेगा, आप बैठ नहीं सकते हैं, प्रीलिम्स देके आप बैठ नहीं सकते, मेंस देके आप बैठ नहीं सकते, जब तक आपका अंतिम चयन नहीं हो जाएगा आपको चलना है। अगर आपका मेंस होगा तो हम इंटरव्यू गाइड। आप सबका KREDOZ IAS के प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। आज हम आपसे चर्चा करेंगे अपने एक प्रोग्राम के बारे में जो हम आप सबके लिए ला रहे हैं, और वो प्रोग्राम है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी यूपीपीसीएस का जो मेंस एग्जाम होने वाला है। प्रीलिम्स उसका हो गया है और सितंबर में उसका संभावना जो घोषित की है आयोग ने, वो एग्ज़ाम होगा। तो उसके मेंस एग्ज़ाम में जो कैंडिडेट अपीयर हो रहे हैं या होंगे, उनके लिए हम अपने संस्थान की तरफ से uppcs mains test series, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, uppcs mains test series ला रहे हैं KREDOZ IAS के प्लेटफॉर्म की तरफ से। इसमें आपको हम ये बताएंगे कि आप अपने मेंस की तैयारी को कैसे धारदार बना सकते हैं, कैसे आप टेस्ट सीरीज का उपयोग करते हुए अपने मेंस के एग्जाम में प्रश्नों का बेहतरीन उत्तर लिख सकते हैं, कैसे आप कम से कम समय में इस टेस्ट सीरीज का उपयोग करते हुए अपने उन सभी टॉपिक को रिवाइज कर सकते हैं जो आपने अभी तक पढ़ा है या जो आप पढ़ेंगे। हम ये टेस्ट सीरीज इसलिए ला रहे हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश पीसीएस के छात्रों की काफ़ी संख्या होती है और उसके टेस्ट सीरीज को लेकर मार्केट में अभी भ्रम है या लोग उतना अच्छे से टेस्ट सीरीज प्रोवाइड नहीं करा पाते हैं या एक पैटर्न पर वो अभ्यास कराते हैं जो पैटर्न अब पुराना हो गया है और अब यूपीएससी ने अपने पैटर्न को बदला है और थोड़ा सा यूपीपीसीएस ने और थोड़ा अपडेट हुई है। तो अब जो छात्र मेंस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए <coughs> समस्या है कि वो इस बदलते हुए पैटर्न के हिसाब से कैसे अपने आप को अपडेट रखें, कैसे तैयार करें, कैसे प्रश्नों की डिमांड समझ पाएं कि पीसीएस क्या चाहता है और कैसे वो उत्तर में उस डिमांड के हिसाब से सप्लाई कर पाएं जो आप चाहते हैं। इसके लिए हम ये प्रोग्राम लॉन्च करना चाह रहे हैं और प्रोग्राम जो है हमारा 26 जून 2022 से स्टार्ट होने वाला है। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में होगा ये। और इसमें टोटल नंबर ऑफ टेस्ट जो हैं वो बीस टेस्ट होंगे, जिसमें आठ सब्जेक्ट वाइज टेस्ट होंगे, आठ फुल लेंथ टेस्ट होंगे, दो हिंदी के टेस्ट होंगे और दो एसे के टेस्ट होंगे। हम आपको सब्जेक्ट वाइज भी तैयार कराएंगे, यानी history, polity, geography, economics, science, tech, Hindi और इंटरनल सिक्योरिटी, जितने भी सेगमेंट हैं उन सब के अलग अलग से टेस्ट लेंगे, ताकि आपके वे टॉपिक जो आपके सिलेबस में है वो आपका टॉपिक रिवाइज हो जाए और साथ ही उस पर आप प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं ये आपको पता चले और उन प्रश्नों का उत्तर कैसे लिखना है ये आपको पता चले। और आप प्रश्न का उत्तर लिखें तो उसमें परफेक्ट उत्तर तो आप लिख नहीं पाएंगे, तो आपकी कमियां आपको उतनी नहीं पता चलेंगी जितनी सामने वाला या कोई और आपको बता पाएगा, मेंटोर बता पाएगा जिसका अनुभव होगा, एक्सपर्टीज होगी। तो हम आपको ये भी बताएंगे इस टेस्ट सीरीज में आके आपकी कमियां क्या है, आपको फीडबैक देंगे और एक मॉडल आंसर आपको प्रोवाइड करेंगे। यानी उस जितने भी बीस प्रश्न आप लिखेंगे उसके मॉडल आंसर हम वीडियो के थ्रू ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में प्रोवाइड करेंगे। तो हमारा ये जो प्रोग्राम है यूपीपीसीएस का मेंस टेस्ट सीरीज का प्रोग्राम छब्बीस से स्टार्ट हो रहा है, ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में है। इसकी फीस नॉमिनल फीस है पचपन सौ रुपये। आजकल के ज़माने में पचपन सौ रुपये कुछ नहीं होते हैं। अगर आप एसडीएम बन गए तो सोचिए कि इस पैसा आपका, आप किसी को बताएंगे भी कि पचपन सौ रुपये की हमने क्रेडोज में टेस्ट सीरीज ली है जिसकी वजह से हम आईएएस बने, तो लोग कहेंगे कि बहुत नॉमिनल फीस थी, बहुत इतना तो आपका मंथली पॉकेट खर्चा होता है। इस फीस को रखने का हमारा ये उद्देश्य है कि हम आपसे कोई चीज़ अगर आपको फ्री में दी जाती है तो उसका कोई वैल्यू नहीं करता, और जो आपको पढ़ाएंगे वो मेहनत करेंगे तो उनके लिए भी थोड़ा सा एक नॉमिनल होता है कि पारितोषिक मिलना चाहिए। इसलिए आपको कम से कम फीस पचपन सौ रुपये हम रखे हैं। इस पचपन सौ रुपये में आपको जो मिलने वाला है वो बड़ी बात है। आपको पचपन सौ रुपये में ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में, अगर आप दिल्ली में रह के तैयारी कर रहे हैं तो Mukherjee Nagar में हमारा पता है वन जीरो सिक्स टू यानी एक हज़ार बासठ, ground floor, main road, Mukherjee Nagar, front of Sarvodaya Vidyalaya, Delhi. आप यहाँ आके इस सुविधा का लाभ उठा सकते हैं, फीडबैक ले सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं। अगर आप कहीं दूर दराज बैठे हुए हैं देश के किसी कोने में, वहाँ हम प्रौद्योगिकी के माध्यम से आप तक पहुँचेंगे और आप तक टेस्ट सीरीज उपलब्ध कराएंगे, अपना फीडबैक देंगे, गाइडेंस देंगे आपको कि कैसे आप इन रिसोर्स का, इन गाइडेंस का उपयोग करते हुए मेंस में अपनी सफलता सुनिश्चित करें और अंतिम चयन आपका हो। तो इसमें प्रत्येक टेस्ट का वीडियो डिस्कशन और मॉडल आंसर मैंने बताया है। इसमें हम जो सब्जेक्ट वाइज हमारे जो टॉपिक हैं हिंदी और English के, इसमें चार पेपर जो होते हैं, GS first, second, third, fourth, इसके चारों पेपर्स में क्या क्या सिलेबस है हम आपको सिलेबस बताएंगे। अधिकांश छात्रों की समस्या होती है कि वो सिलेबस कभी नहीं देखते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कभी नहीं पढ़ते हैं। वो क्या करते हैं, मार्केट से नोट्स उठा के लाएंगे, उसको पढ़ लेंगे। उस नोट्स की क्या रिलेवेंसी है, वो कब बनाया गया था, कौन बनाया था, उससे सवाल बन रहे हैं, आप उसको अटेम्प्ट कर पा रहे हैं या नहीं, कोई समझ नहीं विकसित हो रही है आपको। इसी तरह से है कि बिना नींव के आप भवन खड़े करते जा रहे हैं, आपको ये नहीं पता है कि भवन कितने देर तक टिकेगा या इसका कोई रिलेवेंस है। बहुत सारे ऐसे भवन बनाए जाते हैं जो इलीगल बनाए जाते हैं, हटा दिया जाता है। तो आपका भवन अगर इलीगल है तो उसका कोई मतलब नहीं है। तो आप जो भवन बनाए वो प्रॉपर तरीके से बनाए, यानी आप जो स्टडी करें आपको पता हो कि ये स्टडी का हम कहीं उपयोग कर सकते हैं एग्जाम में। आपके पास नॉलेज तो बहुत है, लेकिन आप एग्जाम में उपयोग ही नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या मतलब। तो हम अपने संस्थान के माध्यम से आपको ये गाइडेंस देंगे कि आप कम समय में, तीन समय, तीन महीने मुश्किल से आपको मिलेंगे, इस तीन महीने में अगर आप कुछ नहीं पढ़े हैं तो भी आप कैसे सिलेबस को फोकस करके अब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर मॉड और हम जो टेस्ट सीरीज के प्रश्न सॉल्व करेंगे, जो संभावित प्रश्न होंगे उसको सॉल्व करते हुए अपने तैयारी को धारदार बना सकते हैं और उसका आंसर आप लिख के हमें दिखाएंगे। हम आपको बताएंगे कि आपने जो पढ़ा, पहले तो आपका तैयारी हो गई आपकी कि आपने क्या पढ़ा, सिलेबस के माध्यम से मैंने बता दिया कि आपको ये ये पढ़ना है, आपने पढ़ा बहुत संक्षेप में, एक दिन में कोई आपने टॉपिक पढ़ा, मान लीजिए भारतीय संस्कृति का इतिहास प्राचीन से आधुनिक काल तक कला रूप, साहित्य और वास्तुकला के प्रमुख पहलुओं को कवर करेगा। अब इसको आपने एक दिन में पढ़ लिया, अब इस पर आप प्रश्न देखेंगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, उसको आप सॉल्व करेंगे, आप हमको दिखाएंगे, हम देख के आपका फीडबैक देंगे कि आप प्रश्न की डिमांड को समझ पा रहे हैं या नहीं, कैसा उत्तर आप लिख पा रहे हैं। यूपीएससी जो प्रश्न पूछ रहा है आप उसी का उत्तर लिख रहे हैं कि आपको जो आता है आप वो लिख रहे हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, हम एक फीडबैक देंगे आपको कि हाँ आप यहाँ सही कर रहे हैं, आपको ये सुधार करने की जरूरत है, आप ये नया जो तथ्य है इसको मेंशन कर सकते हैं, आप इस तरीके से उत्तर को रेलिवेंस बना सकते हैं। और हम एक प्रश्न आपको देंगे संभावित, जो यूपीपीसीएस इस 2022 के मेंस में पूछ सकता है, उसकी तैयारी आपको कराएंगे। तो जो हम टॉपिक देंगे वो ऐसे टॉपिक होंगे जो चर्चा में हो, रिलेवेंस हो उनकी, यूपीएससी उन पर प्रश्न, यूपीपीसीएस उन पर प्रश्न पूछ सकता हो। तो उसका जब आप प्रश्न के रूप में अभ्यास करेंगे तो उससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो आप अपने दिमाग का उपयोग करके आंसर को अच्छे से लिख पाएंगे और अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो ये हमारे इसमें टॉपिक है, इसका भारतीय इतिहास है, इसमें स्वतंत्रता संग्राम है, इसके विभिन्न चरण, देश के विभिन्न हिस्सों में महत्वपूर्ण योगदान, योगदानकर्ता, विश्व के इतिहास में अठारहवीं शताब्दी से लेकर बीसवीं शताब्दी के मध्य तक की घटनाएं, जैसे सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति, औद्योगिक क्रांति, विश्व युद्ध, राष्ट्रीय सीमाओं का पुनर्निर्धारण, समाजवाद, नाजीवाद, फांसीवाद, इसके रूप और प्रभाव। आप इसको कहीं से भी किसी भी सोर्स से आप पढ़े होंगे, थोड़ा बहुत जो भी आप पढ़े होंगे। अब आप पढ़ तो लिए हैं, लेकिन उस पढ़ाई का उपयोग आप क्या करेंगे? कभी कभी क्या होता है, यूपीपीसीएस आपसे प्रश्न पूछता है, सिंपल फैक्चुअल प्रश्न पूछ रहा है, लेकिन आप जो पढ़े हैं आप वो लिख ही नहीं पाते हैं, या जो सवाल वो पूछ रहा है वो डिमांड कर रहा है, चूंकि मेंस आप अकेले तो लिखेंगे नहीं, पंद्रह बीस आपके कंपटीटर होंगे जिसमें से एक ही का चयन होगा, तो पंद्रह जो व्यक्ति आपके कंपटीटर हैं उनसे बेहतर उत्तर आपको लिखना है, और वो बेहतर उत्तर तभी आप लिख पाएंगे जब आप कुछ इनोवेशन कर पाएंगे। वो इनोवेशन आप अकेले तो कर नहीं पाएंगे, उस इनोवेशन में आपको हमारी जरूरत पड़ेगी। हम अभी तक का अपना नॉलेज, अपना अनुभव आपके साथ शेयर करेंगे, आप अपना अब तक का नॉलेज और अनुभव प्रश्न में झलकाएंगे, हम आपको फीडबैक देंगे कि आप कितना सही जा रहे हैं, कितना और आपको आगे करने की जरूरत है, वो सब आपको इस प्रॉपर हमारे जो मेंटोरशिप प्रोग्राम है या टेस्ट का प्रोग्राम है, टेस्ट सीरीज का, उसमें आपको प्रोवाइड करेंगे। तो ये आपका फर्स्ट पेपर हो गया जिसमें उत्तर प्रदेश का विशिष्ट ज्ञान है, उत्तर प्रदेश की इतिहास, संस्कृति, कला, वास्तुकला, त्योहार, लोक नृत्य, साहित्य, क्षेत्रीय भाषाएं, विरासत, सामाजिक रीति रिवाज और पर्यटन। तो इसके बारे में भी आप कहीं वन लाइनर तो पढ़ लेते हैं, लेकिन उसका यूज कैसे करना है, क्योंकि प्रीलिम्स और मेंस का दोनों का अलग अलग पाठ्यक्रम है, डिमांड उसकी अलग है। आप प्रीलिम्स के लिए जो फैक्ट पढ़ पाए हैं उसका मेंस में आप उपयोग कर पाएंगे सही तरीके से, उपयोग तो आप कर ही लेंगे, सही तरीके से उपयोग करना है, क्योंकि मार्किंग आपकी होगी सही तरीके से उपयोग करने पर। आप अच्छा उत्तर लिखेंगे तो आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। दस नंबर के अगर कोई प्रश्न पूछा जा रहा है, मान लीजिए जितने आ, कोई एक क्वेश्चन और दस नंबर का, उसमें अगर आप पॉइंट टू पॉइंट डिमांड के हिसाब से लिख रहे हैं तो आपको सात भी मिलते हैं। आप सामान्य से उत्तर लिख रहे हैं तो उसमें आपको चार नंबर मिलेंगे। तो सात नंबर और चार नंबर में अंतर तो है, तीन नंबर का अंतर है। तो तीन नंबर का आपका जो सफर वो हम आपको तय कराएंगे, आपको ये बताएंगे कि क्या अतिरिक्त कर रहा है। जैसे आप भारतीय समाज और संस्कृति की मुख्य विशेषताएं, इसमें से अगर आपको कोई सवाल पूछ दिया गया है और आप टेस्ट सीरीज नहीं करके गए हैं तो आपको जो आता होगा समाज सोसाइटी के बारे में वही आप लिख के आएंगे। जबकि हमारे सोसाइटी में रेलिवेंट क्या है, चीजें कैसी चल रही हैं, सोसाइटी कैसे बदल रही है, उसका क्या इकोनॉमिक इंपैक्ट पड़ रहा है, सोशल इंपैक्ट पड़ रहा है सोसाइटी का, पॉलिटिकल इंपैक्ट पड़ रहा है, इन सब के बारे में आपको अगर विस्तार विस्तार से जानकारी नहीं है, आप इन सब सेगमेंट को आप शामिल नहीं करते हैं अपने उत्तर में, तो आपका उत्तर अधूरा सा लगेगा, उसमें कुछ नया नहीं लगेगा। चूंकि आप प्रशासक बन रहे हैं तो आपके उत्तर में ये सारी बातें झलकनी चाहिए। इसके लिए हम आपको प्रयास करेंगे, आपको वो कंटेंट देंगे, वो सुझाव देंगे कि आप इन सेगमेंट को, इन कंटेंट को शामिल करके अपने उत्तर को बेहद शानदार तरीके से बना सकते हैं। तो आप हमारे इस प्रोग्राम से जुड़ेंगे तो आपको सबसे बड़ा फायदा यह होगा कि आप अन्यों की स्थिति में बेहतर रहेंगे, क्योंकि आप बेस्ट टेस्ट लिख चुके हैं। और अगर आप युद्ध भूमि में जाने से पहले चार छह बार प्रैक्टिस करके गए हैं तो आपको ये नहीं लगेगा कि हम नया आए हैं। आप देखते हैं कभी किसी शो पर जो कंटेस्टेंट आता है वो रिहर्सल करता है स्क्रिप्ट की बार बार, ताकि वो जब स्टेज पर खड़ा हो तो अच्छे से बोल पाए, हंसा पाए लोगों को। आपको लगता है कि ये दो मिनट का खेला है, हमको तुरंत इंस्टेंट वो हंसा रहे, नहीं, वो रिहर्सल करके आया है, मेहनत करके आया है। तो आपका यही टेस्ट सीरीज का जो हमारा प्रोग्राम है ये आपको रिहर्सल करवाएगा, मेहनत करवाएगा, प्रैक्टिस करवाएगा। जब आप बीस टेस्ट लिख चुके होंगे तो आप अभ्यस्त हो जाएंगे। यूपीपीसीएस के प्रश्न में, में आप जब बैठेंगे लिखने उत्तर, तो आप एक प्रश्न को जितना आपको समय देना चाहिए आप उतने समय में अच्छे से लिख पाएंगे, आपका प्रश्न नहीं छूटेगा और आप लौट के आएंगे तो कॉन्फिडेंस तरीके से, आपका कॉन्फिडेंट तरीके से आप इंटरव्यू की तैयारी में लगेंगे। आपको पसोपेश नहीं होगा कि हमारा होगा या नहीं होगा। कुछ सेगमेंट आपके जो कमजोर रह गए होंगे उसको हम रिवाइज करा देंगे टेस्ट सीरीज के माध्यम से और आपकी जितनी भी समस्याएं हैं उसको सॉल्व कर देंगे। तो इस तरीके से हमारा समाज और महिला संगठन में महिलाओं की भूमिका, जनसंख्या और संबंधित मुद्दे, गरीबी और विकासात्मक मुद्दे, शहरीकरण समस्याएं, उनके उपचार, ये मुद्दे आप जब किसी नोट्स से पढ़ते हैं, आपने जहां भी पढ़ रखा हो, जहां भी टेस्ट सीरीज ले रखी होगी, वो क्या करते हैं, पुराने नोट्स को छाप के दे दिए, आप पुराना आंसर लिख के आ रहे हैं, आप कुछ नया कहाँ कर रहे हैं, वो आपसे उम्मीद कर रहा है कि आप कुछ नया करें। और हम लोग पढ़ने पढ़ाने से जुड़े हैं, हम लोग नया सर्च कर रहे हैं, तो आपको ये बताएंगे कि आपको अपने उत्तर में आपने जो लिखा है ये नया डालना है। तो आपकी एक आदत पढ़ाएंगे कि इनोवेशन आपको करना है, वे फॉरवर्ड लिखना है कि अगर कोई सरकार की योजनाएं हैं उसके बारे में आपने एनालिसिस कर दिया जो पढ़ा था, लेकिन आप और क्या सुधार कर सकते हैं, वे फॉरवर्ड में आप निष्कर्ष में लिखेंगे, वो आपको कैसे लिखना है, कैसे आप आंसर को फ्रेम करना है, ये सब आपको बताएंगे। आपका एनालिसिस फीडबैक जो होता है बहुत उपयोगी होता है। अगर आपको आपकी कमियां नहीं पता चलती है तो आप उसी दिशा में बढ़ते हैं। अगर आपको प्यास लगी है और एक तालाब की आप खोज कर रहे हैं, आप उस रास्ते पे बढ़ रहे हैं जहां शेरों का झुंड रहता है, आपको कोई नहीं बताया तो आप चले जाएंगे और शहीद हो जाएंगे। लेकिन अगर कोई आपको रास्ते में बता दिया कि इधर न जाके आप इस रास्ते जाएं और आपको तालाब मिल जाएगा और आप सुरक्षित रूप से पानी पी सकते हैं, तो आपके लिए वो व्यक्ति बहुत उपयोगी हुआ ना, वो आपकी जान बचाया। तो ऐसे हम आपके लिए जो लेकर आ रहे हैं वो आपके लिए उपयोगी है और आप हमारी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करके अपनी सफलता सुनिश्चित कर सकते हैं और अपना अंतिम चयन में योगदान हमारा जो भी होगा उसकी हम बहुत नॉमिनल सी फीस ले रहे हैं आपसे, पचपन सौ रुपये, उसको देख के आप कर सकते हैं। इसके बाद ज्योग्राफी का जो सेगमेंट है उसमें कौन कौन से मेन पॉइंट है, जैसे भारत के समुद्री संसाधन, उनकी क्षमता, भारत पर ध्यान ध्यान देने के साथ विश्व की मानव प्रवास, शरणार्थी समस्या, भारतीय उपमहाद्वीप के संबंध में संदर्भ में सीमाएं, जनसंख्या और बस्तियां, शहरीकरण, स्मार्ट सिटी स्मार्ट गांव। इस शहरीकरण, स्मार्ट सिटी स्मार्ट गांव के बारे में आप जो नोट्स पढ़ रहे हैं दस साल पहले का, उसकी कोई रिलेवेंसी नहीं है, क्योंकि चीजें बदल रही है, प्रौद्योगिकी बदल रही है। अब कौन कौन से गवर्नमेंट ने नई इनिशिएटिव शुरू की है और अब क्या किया जा सकता है वो आप तब पकड़ पाएंगे जब आप करंट पर पकड़ आपकी होगी। और यूपीपीसीएस के अधिकांश जो छात्र होते हैं शायद करंट अफेयर्स को इग्नोर कर देते हैं, नए नए पॉइंट को उत्तर में शामिल करने से वो कतराते हैं, इनोवेटिव नहीं उतना हो पाते हैं। तो आपको हम इनोवेटिव बनाएंगे, आपको नई ऐसी चीजें देंगे जो आपके एग्जाम में उपयोगी हो, महत्वपूर्ण हो। और आपको जब उन प्रश्नों में उन पॉइंट को डालने की आदत पड़ जाएगी तो आप सहज रूप से अपने उत्तर को औरों से बेहतर बना पाएंगे। फिर इसके बाद भारतीय संविधान है, ऐतिहासिक आधार, विकास, विशेषताएं, संशोधन, महत्वपूर्ण प्रावधान, बुनियादी संरचना, संविधान के प्रावधान, ये जो सिलेबस है इसका पूरा आप देख सकते हैं। इस सिलेबस के हिसाब से हम प्रश्न बनाएंगे। मान लीजिए केंद्र राज्य वित्तीय संबंधों में वित्त आयोग की भूमिका, शक्तियों का पृथक्करण, विवाद निवारण तंत्र, संस्थान, वैकल्पिक विवाद निवारण तंत्र का उद्भव और उपयोग। ठीक, शक्तियों का पृथक्करण पर कोई प्रश्न आया, आपने बेसिक तरीके से पढ़ रखी है, आपने लक्ष्मीकांत से ही पढ़ रखा है, लेकिन प्रश्न जो पूछ रहा है वर्तमान कंटेक्स्ट में कोई ऐसा विवाद है जो न्यायपालिका कार्यपालिका के बारे में या विधायिका का प्रश्न ऐसा पूछ रहा है कि जो आप पढ़ के गए हैं लक्ष्मीकांत से नॉलेज, वो आपका उपयोग ही नहीं हो पा रहा है। तो उस नॉलेज को अगर आप अपडेट नहीं करते हैं तो नॉलेज आपका किसी काम का नहीं होता है। तो अपडेशन जो है, नई करंट में चीजें क्या हो रही हैं और क्या किया जा सकता है, कमेटीज की रिपोर्ट क्या है, फैक्ट क्या है, डाटा क्या है, आप उसको शामिल जब करेंगे, हम आपको उसको ये बताएंगे कैसे उत्तर में आप फैक्ट, डाटा, एनालिसिस ये सब शामिल करके अपने उत्तर को रेलिवेंट बना सकते हैं। तो इसके लिए हम आपसे मिलेंगे इस सेगमेंट में। आप ये देख सकते हैं जीएस फोर्थ पेपर के बारे में भी हम आपकी प्रैक्टिस कराएंगे। थर्ड पेपर जिसमें इन्वायरमेंट, इकोलॉजी, एग्रीकल्चर, इकोनॉमिक्स, ये सारी चीज़ें हैं, इसकी हम आपको प्रैक्टिस कराएंगे। साइंस टेक्नोलॉजी है इसमें, इसमें कैसे प्रश्न बनेंगे, आजकल कैसे पीसीएस प्रश्न पूछ रहा है, उसका क्या शानदार उत्तर हो सकता है। और हम जीएस फोर्थ पेपर जो है वो काफ़ी रेलिवेंट माना जाता है और अंकदायी सब्जेक्ट है वो, तो उसमें कैसे आप अपने आसपास हो रही घटनाओं को देख के और ऑब्जर्व करके और एक शानदार अप्रोच के साथ उत्तर लिख सकते हैं, क्योंकि उसमें रटा रटाया उत्तर की अब डिमांड नहीं हो गई है एथिक्स में। केस स्टडीज आपकी आएंगी, केस स्टडीज आपको कैसे सॉल्व करना है आपको पता है, प्रारंभिक पुरातन तरीके से आप केस स्टडी को सॉल्व कर रहे हैं लेकिन उसमें आपको नंबर नहीं मिल रहे हैं, तो केस स्टडी आपको कैसे सॉल्व करनी है, कैसे आपको ऐसा उत्तर केस स्टडी में देना है कि बैलेंस हो, एक प्रशासक की भूमिका नजर आए, इसमें लगे कि एक प्रशासक ये उत्तर लिख रहा है, वो आपको गाइडेंस हम यहाँ प्रोवाइड कराएंगे। इसके बाद हम हिंदी का जो प्रश्न पत्र है उसकी दो टेस्ट सीरीज रखे हैं, उसमें आपको बताएंगे कि कैसे हिंदी में अधिक स्कोर आप कर सकते हैं, बेहतर उत्तर लिख सकते हैं औरों से। इसके बाद निबंध, निबंध में कई मित्रों का नंबर कमजोर आता है। मेरे एक मित्र हैं जो पिछली बार इंटरव्यू दिए थे, वो निबंध की वजह से सेलेक्ट नहीं हो पा रहे हैं और निबंध में उनको बहुत कम उत्तर अंक आते हैं, क्योंकि वो निबंध की डिमांड को नहीं समझ पाते हैं और निबंध जैसा चाहिए वैसा वो लिख नहीं पाते हैं, तो उनका अंतिम चयन हो नहीं पा रहा है। तो अगर निबंध में आप अच्छा करना चाहते हैं तो आप हमारे निबंध की टेस्ट सीरीज से ये सीख पाएंगे कि निबंध को कैसे डिमांड जो है उसकी उसकी सप्लाई की जा सके, कैसे विभिन्न आयामों को हम अपने निबंध में दर्शा सकें, जो प्रश्न पूछ रहा है उसमें कैसे रेलिवेंट टॉपिक हम डाल सकें, कैसे कहानियों के माध्यम से, कोटेशंस के माध्यम से हम उसकी शुरुआत करके और एक अच्छा निष्कर्ष लिखें, कैसे उसको फ्रेमिंग करें हम निबंध को, कैसे निबंध आपका बायस्ड नहीं होना चाहिए, कैसे एक पक्ष की ओर न झुका होना चाहिए, कैसे उसमें सारे पक्षों को शामिल करते हुए उसकी अच्छाइयों बुराइयों सबको दर्शाया जाना चाहिए निबंध में। निबंध आपके एनालिटिकल पावर की मांग करता है, स्वतंत्र विचार सोचने समझने की, अपने आप को एक्सप्रेस करने की क्षमता को देखता है वो। वो आपको ये नहीं देखता कि आप रटा रटाया उत्तर लिखें। निबंध में आप अपने मौलिकता का प्रयोग करते हैं, आप जो सोच सकते हैं, जितने सेगमेंट में आप सोच सकते हैं, उन सबको आपको लिखना होता है। तो ये प्रैक्टिस अगर आप करेंगे हमारे साथ तो आपकी निबंध लिखने की क्षमता में सुधार होगा, आपका निबंध बहुत अच्छा हो जाएगा, निबंध का आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाएगी। तो आप निबंध में आप अच्छा स्कोर कर रहे हैं, जीएस में आप अच्छा स्कोर कर रहे हैं, ऑप्शनल आपका ठीक ठाक है, तो आपको मेंस में बहुत अच्छे उत्तर मिलेंगे और अंतिम चयन में आपकी जो ये रणनीति है हमारी टेस्ट सीरीज की वो काम आएगी और फाइनली आप एसपी डीएसपी जो भी आपको मनपसंद पद चाहिए वो आपको मिल जाएगा। तो आप हमारी इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं और इसके साथ ही हम लोगों ने इसमें बता रखा है कि इसमें क्या क्या सब्जेक्ट में क्या क्या टॉपिक है और हम कैसे टेस्ट सीरीज के माध्यम से आपका संपूर्ण पाठ्यक्रम कराएंगे। हिंदी में क्या है, कैसे लोकोक्तियाँ, मुहावरे या जैसे सवाल बनते हैं इस पर पल्लवन, संक्षेपण, वाक्यांश के लिए शब्द, विलोम, उपसर्ग, प्रत्यय, ये आप कम समय में बहुत अच्छे तरीके से इसको सॉल्व कर पाएँ। तो इसमें हमारी इस टेस्ट सीरीज का महत्व है। तो मैं बहुत संक्षेप में इस अपने प्रोग्राम के बारे में बताया। तो ये रहा हमारा टेस्ट सीरीज का प्रोग्राम। तो आप इसको जल्द से जल्द ज्वाइन करिए, 26 तारीख में बहुत देर नहीं है। जितने छात्र ऐसे हैं जिनका प्रीलिम्स हो रहा है उनको तो ज्वाइन करना ही है, जिनका नहीं हो रहा है उनको अगले साल प्रीलिम्स फिर देना है। तो हमारे इस टेस्ट सीरीज के माध्यम से उनको क्या होगा कि अगले साल वो अगर प्रीलिम्स देंगे तो उनको सबसे बड़ा फायदा होगा कि उनकी तैयारी हो चुकी होगी, तो अगले साल वो मेंस की जब टेस्ट सीरीज देंगे तो उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी, उनका बेस कंप्लीट होगा, उनका मेंस बहुत आसानी से क्लियर हो जाएगा। अगर आप प्रीलिम्स सिर्फ क्वालिफाई करके बैठे हुए हैं और सोच रहे हैं कि हमारा मेंस बिना प्रयास के, बिना प्रैक्टिस के हो जाएगा, तो आप गलत फहमी में हैं। आपको चलना पड़ेगा, आप बैठ नहीं सकते हैं, प्रीलिम्स देके आप बैठ नहीं सकते, मेंस देके आप बैठ नहीं सकते, जब तक आपका अंतिम चयन नहीं हो जाएगा आपको चलना है। अगर आपका मेंस होगा तो हम इंटरव्यू गाइडेंस के लिए भी आपकी मदद करेंगे। तो आपको चलना तो पड़ेगा, बैठने से काम नहीं चलेगा, आपको कुछ न कुछ करते रहना होगा। तो उसमें एक पंक्तियां हैं कि चलना हमारा काम है, तो आपको चलना तो पड़ेगा, अगर आप चले नहीं तो आप सफल नहीं होंगे। गति प्रबल पैरों में भरी, फिर क्यों रहूं दर दर खड़ा, जब आज मेरे सामने है रास्ता इतना पड़ा, जब तक न मंजिल पा सकूं तब तक मुझे न विराम है, चलना हमारा काम है। आपकी मंजिल प्रीलिम्स नहीं है, आपकी मंजिल मेंस नहीं है, आपकी मंजिल है फाइनल सिलेक्शन। तो आपके पैरों में गति है, फिर आप क्यों खड़े हैं? आपको पता है कि आप कर सकते हैं, पोटेंशियल है, आप लिख सकते हैं आंसर, आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं, तो आप बैठेंगे क्यों, इंतजार क्यों करेंगे? इंतजार की जरूरत क्या है? इंतजार का समय खत्म हुआ। हम आपके लिए कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आपका चयन हो।
आपकी राह को हम आसान बना सकें, इसलिए हम इस टेस्ट सीरीज के माध्यम से आपके बीच उपस्थित हुए हैं। हमारी टेस्ट सीरीज की मांग दस करोड़ की नहीं है, पांच हजार आज के जमाने में कुछ नहीं होता है, पचपन सौ रुपए हम फीस रखे हैं। बहुत कम समय में हम आपको जो देने वाले हैं वो पचास हजार के भी बराबर माना जाएगा। तो इस टेस्ट सीरीज के माध्यम से आपको जो हम प्रोवाइड करेंगे, आप जब मेंस दे के आएंगे तो आप थैंक यू कहेंगे, आपको लगेगा कि हाँ उस टेस्ट सीरीज का हमें वास्तविक में लाभ हुआ। तो आपको चलते रहना है, हमारी इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करके आप मेंस की तैयारी करिए, यानी चलना हमारा काम है, चलते रहिए। आप चलते रहेंगे तो आप मंजिल तक पहुंचेंगे, आप बैठेंगे तो आप मेंस में बाहर हो जाएंगे, तैयारी नहीं करके जाएंगे। इसलिए आपको ये टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है। तो आप इस दिए गए हमारी टेस्ट सीरीज को आप ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे नंबर पर आप संपर्क करके बातचीत कर सकते हैं। अगर दूर दराज एरिया में आप बैठे हैं तो ये आप नंबर देख सकते हैं, इस पर आप संपर्क कर सकते हैं और अपनी कोई भी क्वेरीज हो आप हम तक पहुंचा सकते हैं। आपकी test series offline online mode में मिलेगी, आपको मार्गदर्शन मिलेगा। तो कुल मिला के आपकी जो हमारे साथ जुड़ने से जो राह आसान होगी वो अद्भुत होगी। तो आप इस प्रोग्राम में जुड़ें और अपनी तैयारी को आसान बनाएं। आप सब अधिक से अधिक हमारे इस संस्थान के प्रयास से जुड़ें, इसके लिए मैं आपसे अनुग्रह करता हूं। और हम अगले बहुत जल्दी ही आप पर काम करना शुरू कर देंगे। तो अधिक से अधिक आप जितने जल्दी जुड़ेंगे उतने जल्दी आपके लिए आसान होगा, क्योंकि अगर आप लेट करेंगे तो समय चूँकि तीन ही महीने है और समय घटता जाएगा, तो हमारे लिए आपके लिए दोनों के लिए स्थितियां कठिन हो जाएंगी। एक महीने बाद अगर हम बैच चलाएंगे तो हमको जल्दी जल्दी निपटाना पड़ेगा, इसलिए हम जल्द से जल्द बैच लाए हैं छब्बीस तारीख से। आप अधिक से अधिक लोग ज्वाइन करिए। और मैंने आपको संक्षेप में बताया है इसके बारे में, और विस्तार से जब आप ज्वाइन कर लेंगे तो पूरा अच्छे से हर सेगमेंट पर विस्तार से चर्चा होगी, निबंध की प्रैक्टिस कराई जाएगी, सब कुछ आपको उपलब्ध होगा। तो आपने हमारे इस टेस्ट सीरीज से जुड़ने का अगर निर्णय लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।